Hello Friends, Good Morning, नमस्कार आदाप सत्स्विकाल, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK Study Circle में Friends, आज है 11 फरवरी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे देश-दुनिया और उत्राखन की महत्पूर्ड खबरों से संबंधित Top 10 Current Affairs Questions पर जो की आने वाले सभी exams के लिहास से बहुत important होंगे Friends, आज के इस वीडियो से related PDF के लिए आप हमारे Telegram चैनल UK Study Circle को जोईन कर सकते हैं जिसका लिंक नीचे description में दे दिया जाएगा या फिर आप इसे अपने Telegram पर UK Study Circle सर्च करके भी जोईन कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs का वीडियो तो Friends, आज का पहला question है Royal Blue Colored Grandala Bird हाल ही में उत्राखरण में कहां देखी गई है इसके options हैं गंगोत्री घाटी, मुनशारी में, कौसानी या फिर मसूरी और इसका सही answer है option A, गंगोत्री घाटी में आम तोर पर सिक्किम की घाटी में देखी जाने वाली Grandala Bird हाल ही में इसे उत्राखरण की गंगोत्री घाटी में देखा गया है Winter Season में इस छेत्र में Snow Leopard भी अच्छी खासी संख्या में देखे जाते हैं और इसलिए वन भीभाग द्वारा इस छेत्र को Snow Leopard Conservation Center के रूप में विक्सित किये जाने की भी योजना है और अब जब यहाँ पर पर परियाटकों की जो पहली पसंद है Grandala Bird जो है यह परियाटकों और जो Bird Watchers होते हैं उनकी पहली पसंद मानी जाती है और Grandala Bird के इस छेत्र में पाये जाने की कारण अब जो है इसे जो योजना थी Snow Leopard Conservation Center के रूप में बनाये जाने की उस योजना को और ज़्यादा बल मिलेगा यह जो Grandala Bird है यह आम तोर पर उच्च और मद्धी हमाले छेत्रों में लगभग 9000 फिट के आसपास की उचाई पर पाई जाती है और Winter शेत्रों में यह नीचले शेत्र में माइग्रेट करती है और गंगोतरी घाटी में यह लगभग 2000 फिट की उचाई वाले गंगनानी और डवरानी शेत्रों देखी गई है और इसके यहां देखे जाने का जो मुखी कारण माना जा रहा है वो है इसका पसंदिदा भोजन एक तरह की जाड़ियां होती है जहां जन्हें इस्थानी भासा में आमील जाड़ियां कहा जाता है और या फिर इनका नाम सी बक्तौन भी इनका नाम कहा जाता है तो इसके ल इकबाल अब्दुल्ला वसीम जाफर या फिर कुणाल चंदेला और इस question का सही answer है option C वसीम जाफर ने other options में यहां महीम वर्मा यह उत्राखंड जो cricket association है उसके सचिद है इकबाल अब्दुल्ला यह उत्राखंड cricket team के कप्तान थे इससे पहले और कुणाल चंदेला को वर्तमान में इन है अब नया कप्तान बनाया गया है हाल ही में 9 फरवरी को उत्राखंड cricket team के मुख्य कोच वसीम जाफर ने अपने पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है यह है वसीम जाफर वसीम जाफर को पिछले साल ही अगस्त 2020 में इन्हें उत्राखंड cricket team के मुख्य कोच के रूप में जिम्मेदाले दी गई थी हलांकि इनके साथ जो contract किया गया था वो IPL के बाद नॉब्बर 2020 में किया गया था वसीम जाफर ने CAU के जो पदादिकारी हैं उफिसर्स हैं उन पर यह आरोप लगाया है कि खिलाडियू के चैन में जो है उन्होंने मनमानी की इनका कोई रोल उसमें नहीं रखा गया और अपनी उपेक्ष्या के चलते भी इन्होंने इस्तिफा दिया है बात करें CAU की तो CAU का जो पूरा नाम है Cricket Association of उत्राखन यह इसका जो आधिकारी के लोगो है CAU की स्थापना की गी थी 2006 में और 2019 में इसे BCCI से मानिता प्राप्त गी CAU का मुख्याले राइपूर देहरादून में है वर्तमान में इसके अध्यक्ष है जोद सेंग गुनसोला और सचिव है माहिम वर्मा अगला कोशन है हाल ही में उत्राखन के किस जिले में कत्यूरी कालीन पांच मुह वाली सुरंग की खोज की गई है इसके उप्शन से चंपावत में, अल्मुडा में, पिथोरागड या फिर चमुली और इसका सही अंसर है उप्शन B, अल्मुडा में हाल ही में अल्मुडा के लखनपूर शेत्र में पांच मुह वाली सुरंग का पता लगा है पुरात्तविभा के अरिकारियों के अनुसार इस सुरंग का निर्मान आठवी और नवी सताब दिके बीच कत्यूरी सासकों दोरा करवाया गया था सुरंग के अंदर गनेश जी सहीद अन्य देवी देवताओं के चित्र मिले हैं इसलिए इसे धार्मिक महत्तो का भी माना जा रहा है साथ ही साथ इसे उसमे कत्यूरी सासकों ने सामरिक महत्तो के कारण भी इसका निर्मान किया गया होगा ऐसा भी माना जा रहा है और शोध और परियतन के हिसाब से इस सुरंग को बहुत ज़्यदा महतोका माना जा रहा है अगले कुशन के तरह बढ़ते हैं आज का चौथा कुशन है जम्मु कस्मीर में चल रही नैशनल विंटर गेम्स में उत्राखन के किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल हासिल किया है इसके उप्शन से सुहानी ठाकुर मह कमान सुमन से हैं या इनमे से कोई नहीं और इस कुशन का सही आंसर है उप्शन ए सुहानी ठाकुर ने जम्मु कस्मीर के गुल्मर्ग में आयजित नैशनल विंटर गेम्स में अलपाइन इसकी केटेगरी इसमें उत्राखन के खिलाड़ी भाग लेने गए हैं उनकी बाइस सादसी टीम गई है और इसके जूनियर वर्ग में उत्राखन की सुहानी ठाकुर ने गुल्ड मेडल जीता है इसी अलपाइन इसकी केटेगरी के जूनियर वर्ग में ही महक कवाण ने भी सिलवर मेडल हासल किया है महक़वाण वही है जन्होंने पिछले साल आली में आयोजेद सीथकाली खेलो में सिल्वर मेडल जीता था और पिछले साल के ही खेलो इंडिया विंटर गीम्स में गुलमर्ग में भी इन्होंने दो गुल मेडल हासिल हिये थे उत्राखंड की 22 सदसी टीम गुल्बर्ग में चल रही सीदकाली खेलू में प्रतिभाग कर रही है और टीम में जो 22 सदसी में हैं उनमें से 19 खिलाड़ी है और बाकी की जो तीन है वो कोच, मैनेजर अधिकारी आधी लोग है पढ़ते हैं एकले कुशन की तरफ आज का पांचवा कुशन है उत्राखंड में निमनलिकित में से किसके सहीयोग से कीवी मिशन योजना शुरू की जाएगी आप्सन से नाबाड अरुनाचल प्रदेश ए वभी दोनू या इनमें से कोई नहीं तो ये जो कीवी मिशन योजना है इसे नाबाड और अरुनाचल प्रदेश इन दोनू के सहीयोग से चलाए जाएगा उत्राखंड में तो इस कुशन का सही अंसर हो जाएगा ओप्सन सी ए और बी दोनू उत्राखंड की जो जलवाईव है वो कीवी की खेती के लिए अनुकूल है और इसलिए वर्तमान में नैनीताल, उत्तरकासी, बागेसवर, टिहरी, आदी चिलू में कीवी का उत्पादन भी किया जा रहा है लेकिन ये जो उत्पादन है वो व्यवसाईग रूप से अभी तक नहीं किया जा रहा है इसलिए सरकार की योजना है इसमें कि व्यवसाईग खेती के लिए कीवी की जो खेती है उसको बढ़ावा देना ताकि किसानों की आमदनी को भी बढ़ाया जा सके और इसी के लिए सरकार दोरा कीवी मिशन योजना ये शुरू की जाएगी और इस योजना को नाबाड के सायोग से और अरुनाचल प्रदेश राजी के सायोग से इसको शुरू किया जाएगा अरुनाचल प्रदेश के सहीयोग से इसलिए क्योंकि अरुनाचल प्रदेश कीवी के उतपादन में भारत में अग्रणी राज्य है अगला कोशन है हाल ही में 10 फरवरी को किसके द्वारा वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलप्मेंट समिट 2021 का उधगाटन के अगया इसके उप्शन से भारत के प्रदान मंतरी द्वारा, संयुक्त राष्ट महासचिव द्वारा, गुयाना के राष्ट पती द्वारा या फिर पपुआ इद्नियोगिनी के प्रदान मंतरी द्वारा और इस question का सही answer है option A भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जी द्वरा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने 10 फरविरी को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी World Sustainable Development Summit 2021 यानि विश्व सतत विकास सिखर सम्दिले 2021 का उधगाटन किया है ये जो इवेंट है ये कारिकरम है ये एक फ्लेक्सिफ इवेंट है Energy and Resources Institute की तरफ से और इसके 20 वी संसकरण का आईजन 10 से 12 फरवरी 2020 के दोरान किया जाना है इस बार इस कारिकरम की जो थीम है वो है सब के लिए सुरक्षित और सुरक्षित परियावरन और हमारा साजा भविशे इस समिलन में संयुक्त राष्ट उप महासाची के साथ साथ गुयाना, पपुआ, नियोगिनी, मालदीव, आदी देसों के प्रमुख या उनके प्रतिनिधी उपस्तित रहेंगे इस समिलन में उर्जा, उद्योग संकट, अनुकूलन, जलवायू, स्वच महासाचर, वायू प्रतूशन आदी विशायों पर चर्चा की जाएगी अगला कोशन है विश्व व्यापार संगठन के अगले महानेदेसक के रूप में किसे चुना गया है इसके उप्शन है रोबर्ड अजेवेदो, गीता गोपिनाथ, क्रिष्टीना जोर्जीवा या फिर नागोजी ओकोंजो इवेला और इस कुशिन का सही आंसर है उप्शन D, नागोजी ओकोंजो इवेला को नाइजीरिया की अर्थसास्त्री है नागोजी ओकोंजो इवेला इन्हें विश्व व्यपार संगठन ने अगले महानेदेसक के रूप में विश्व व्यपार संगठन द्वारा चुना जाएगा, इनका चुना जाना लगभग तय हो गया है वे इस संगठन का नेत्रत्तु करने वाली पहली महिला होंगी और साथ ही पहली अफ्रीकी भी होंगी यह अफ्रीका से पहली व्यक्ति होंगी नागोजी इस पत पर रॉबर्टो अजवेदो का स्थान लेंगी इस से पहले जो WTO के महाने दे सकते रॉबर्टो अजवेदो इन्होंने हालां कि अगस 2020 में ही अपना पर छोड़ दिया था विश्रो व्यपार संगठन या World Trade Organization ये विश्रो व्यपार संबंदी अवरोधों को दूर कर व्यस्वेदो की व्यपार को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया एक अंतराष्टी संगठन है इसकी स्थापना की गई थी एक जनवरी 1995 को और इसकी स्थापना की गई वो मराकस समझते के ताहट की गई थी इसका जो मुख्यालय है वो जेनिवा स्विट्जर लेंड में है और वरतवान में इसके सदसी देशों की संख्या है 164 अगला कोश्चन है हाल ही में किस देश द्वारा अपने मार्स मिशन होप प्रोब को सफलता पुर्वक मंगल ग्रह की कक्षा में इस्थापित किया गया है इसके उप्सन से अमेरिका, भारत, उत्तर कोरिया या संयुक्त अरब अमीराथ और इस कोश्चन का सही आंसर है संयुक्त अरब अमीराथ यानि UAE ने 9 फरवरी 2021 को एक इतिहास रस्ते हुए अपना अंतरिक्षियान होप प्रोब इसे सफलता पुर्वक मंगल ग्रह की कक्षा में इस्थापित किया है मार्स और्बिटर इंसर्शन के पूरा होने के साथ ही UAE जो है अब मंगल ग्रह की कक्षा में अपना अंतरिक्षियान इस्थापित करने वाला विश्चो का पांचमा देश और अरब देशों में पहला देश पन गया है फिर्ट बात करें इससे पहले के चार देशों की तो इससे पहले सोवियत रूस के दोरा अमेरिका के नासा दोरा यूरोपी अंतरिक्षियान जो है वो मंगल ग्रह पर भेजा जा चुका है सफलता गुर्वक मंगल ग्रह पर अपने प्रथम प्रियास में सफल होने वाला वि भारत ने जो अपना मंगल यान मार्स और्बिटर मिशन M.O.M के नाम से इसको जना गया तो यह मंगल यान भारत ने 24 सितंबर 2014 को मंगल ग्रह में स्थापित किया था और जो यह UAE का अंतरिक्षियान है यह मंगल ग्रह के वातावर्ण का ध्यान करेगा साथ ही इस मिशन का लक्षे मंगल ग्रह का पहला ग्लोबल मैप त्यार करना भी है और ऐसा करने में यह सक्षम इसलिए भी हो सकता है क्योंकि यह जो है वहाँ दिन रात निग्रानी करेगा दिन रात जो है उसका निरिक्षियान कर सकता है जबकि जो अभी तक इस्थापित किये गए जो अंतरि आईडी कोड जारी करने जा रही है इसके उप्षन से उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश, हिमाचल प्रदेश या केरल और इस कुशन का सही आंसर है उप्षन ए उत्तर प्रदेश सरकार जमीनों से संबंदित धोखाधड़ी रोपने और भू माफियाओं पर सिकंजा कसने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार दोरा राज में सभी तरह की जमीनों के लिए एक 16 अंकों का यूनिक आईडी कोड जारी किया जाएगा यह कारी जो है वो राजस सोविभाग दोरा किया जाएगा और इनके दोरा सभी तरह की जमीनों इनी कृशी प्रकार की आवासी प्रका की जा सकेगी, यानि कोई खरीदार है, उसे कोई जमीन का बोखंड खरीदना है, और उसे पता करना है कि यह कोई विवादित भूमी तो नहीं है, या कोई अनि जानकारी पता करनी है, तो इस कोड के जरीए जो है, वो आसानी से पता कर सकते हैं, घर बैठे, 16 अंकों का जो ये कोड होगा इसमें पहले 6 अंक यानि शुरू के 1 से लिकर 6 तक के जो अंक होंगे वो राजय सु ग्राम के आधार पर 7 से लिकर 10 तक के जो अंक होंगे वो भूखंड होगा उसकी गाटा संख्या के आधार पर ग्यारा से चौदा तक के अंक जो होंगे वो जमिन की विभाजन संखिया और पंदूरा से तोला से जो दो अंक होंगे ये भूमी की स्रेणी को बताएंगे यानि भूमी कृशी है, आवासी प्रकार की है या व्यावसाइक प्रकार की भूमी है आज का दस्वा और अंतिम कुश्चन है हाल ही में किन है A.C.I. क्रिकेट परिस्द का अध्यक्ष चुना गया है इसकी उप्शन से सौरव गांगुली, जैशाह, राजीव सुकला या अरोन से धूमिल और इस कुशन का सही आंसर है उप्शन B. जैशाह को B. C. C. I. के सचीव है जैशाह और इन्हें हाली में 30 जनवरी 2021 को A.C. क्रिकेट काउंसिल A.C.C. का अध्यक्ष चुना गया है ये A.C.C. के अध्यक्ष पर बंगला देश के नजमुल हसन पापोन का इस्थान लेंगे B. C. C. I. के नुसार 32 साल के जैशाह A.C.C. के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त होने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति है A.C.C. A.C.A. का एक प्रसासनिक निकाए है जिसमें वर्तमान में 24 सदसे संग है यानि A.C.A. के जो देश के जो क्रिकेट संग है इनमेंसे 24 सदसे 24 जो है इसके सदस्य है निकाए के सदस्यों मेंसे प्रतेग दो वर्स में अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है यानि जो 24 सदसे संग इसके निकाए है उनी मेंसे अध्यक्ष मनाया जाता है प्रतेग दो वर्स में फ्रिंट्स, ACI क्रिकेट परिसत की स्थापना की गई थी 1983 में अब आरी है पिछले वीडियो के दौरान पूचेगे एक कुश्चन की ये कुश्चन था उत्राखंड में निम्लिकित में से कौन व्यक्ति एतिहासिक दंडी मार्च में शामिल नहीं होए थे और UK Study Circle के वीवर्स में से जिन लोगों ने इस कुश्चन का सही आंसर दिया उनके नाम है नरेश रावत, प्रीती नेगी, राजकुमार, चौहान, निर्मला माधवन, दिपी पुनिठा, अशोक कोली, अमित नेगी, नरेश कुमार, सरीता धामी दीब बेडवाल, प्रियंका पाटनी, जीवन जोसी, पुनम पंत, हिमांसु सिंग धामी, परी लंगडिया, एल्पी फिजिक्स क्लासेज, रजनीस रावत, प्रिंस परिहार, विजय कश्यप, उसा धामी, दिया जोसी, कंचु कंचन शर्मा, सौरब रावत, अनीता चन, परगली, एक्ता चौधरी, राहुल कांटपाल, विवेक पनेरू, अजय जोसी, हेम चंद्र, हेमा रावत, महिंदर राम, देवेंदर सिंग कंडियाल, राज कमल रावत, मुनीश कुमार, अक्षय कंडारी, रवेंदर सिंग, जोती फर्तियाल, जोसी सरीता, वललव कापड परगली, हेम राज गेड़ा, देवेंदर सिंग कंडियाल, गुलाम फरीद, मंजीत बिस्ट और हिमानशु गुरु रानी, तो फ्रिंस, आप सभी लोग को बहुत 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 बदाई और हारदिक शुप कमना, और इस कुशिन का सही आंसर है, और बदरी दत पांडे, य ये महात्मगाधी के नेतरत में, अंग्रेजियों द्वारा बनाए गए, नमक कानून के विरोध में किया गया था, इस कारिकरम के अंतरगत, जो 78 सत्याग रही थी उनके द्वारा, 12 मार्च 1930 से 6 अपरेल 1930 तक, गांधी जी के नेतरत में, अहमदाबाद के साबर्मती आसरम स दांडी तक, जो समदातर पर दांडी गाउं है एक, वहां तक पैदल यात्रा की गई थी, और ये जो 78 सत्याग रही थे, इन में से 3 सत्याग रही, उत्राखंड के थे, भैरवदत जोसी, जोती रामकानपाल और खड़क बहादुर, इन सत्याग रही हों के द्वारा, 6 अप Question of the Day यनि आज के Question की, तो आज का Question है, उत्राखंड राजी के संदर्व में मुख्य केंदरी ये भ्रंश रही का स्तित है, कहां स्तित है ये बताना है, इसके Options है, व्रहत हिमाले और मद्ध हिमाले की बीच में, मद्ध हिमाले और शिवालिक स्रंकला के बीच में, शिवालिक स कीजिएगा, शेर कीजिएगा, और यदि अब तक सब्सक्राइब न किया हो, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके नोटिविकेशन को अन कर लिजिएगा, जिससे जो हमारी नई वीडियो जो भी होंगी, जब भी अफलोड होंग तो उसका नोटिविकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा, तो फ्रिंट्स, आज के वीडियो में तना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, जय हिंद्ट